हेलो ट्रेडर्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो बहुत दिनों के बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है, आप लोगों से बात हो रही है। तो सबसे पहले मेरा सवाल है आप लोगों से, आप कैसे हैं कैसे नहीं, मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं। और आपका ट्रेडिंग कैसा चल रहा है और आपका मार्केट को लेके क्या व्यूज़ है, निफ्टी अप जाएगा डाउन जाएगा क्या है अपना, मुझे जो है अपना व्यूज़ बता दीजिए ताकि मुझे भी पता चल सके कि आपका व्यू मेरा व्यू मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले इस वीडियो पर हम लोग बात करते हैं कि भाई आप इतने दिन कहाँ थे, क्या कर रहे थे, वीडियोस क्यों नहीं आ रहे थे, क्या चीज़ें आप कर रहे थे जो कि इतने बिजी हो गए आप। तो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ इसके बारे में बात करेंगे। देखिए एक छोटा सा नॉलेजेबल वीडियो भी होने वाला है और छोटा सा इंस्पिरेशन मोटिवेशन वीडियो भी होने वाला है। तो उसके लिए मैं अगर आप चैनल पे पहले बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए जो है इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। देखिए जब एक ट्रेडर मार्केट पे आता है ना, तो मार्केट पे उसको कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले तो ये जो हो गया, ये कैंडल स्टिक जो है, ये चार्ट आपको देखने को मिल रहा है, बार स्टिक हो गया, लाइन चार्ट हो गया। तो सबसे पहले वो जब देखता है ना कि भाई जो ये कैंडल है क्या फॉर्म हुआ है, ग्रीन कैंडल रेड कैंडल क्यों फॉर्म हुआ है, क्या रीज़न है इसके पीछे, ठीक है, क्या लॉजिक है, तो सारी चीज़ें वो देखता है। बट उसको एक्चुअली में समझ नहीं आता। बट धीरे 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 जैसे आप टाइम स्पेंड करते हो, ये जो स्टॉक मार्केट है, शेयर बाज़ार जिसको कहते हैं, तो यहाँ पे आप देखोगे ना बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी। तो सबसे पहले आइडिया जो आपको होगा कि ये स्टॉक है, स्टॉक यानी कि क्या होता है, इक्विटी है, ठीक है। जब आप इक्विटी पे ट्रेड करना स्टार्ट करते हो या इक्विटी को आप जानते हो, तो यहाँ पे इक्विटी पे कई सारे सवाल उठते हैं, भाई इक्विटी है तो है भाई, लेकिन इसका करना क्या होता है, क्या करने से मतलब पैसा बनता है। लोग कहते हैं कि शेयर मार्केट में पैसा बनता है, लेकिन हम लोग को एक्चुअली करना क्या होता है। तो सबसे पहला सवाल आता है कि भाई इसको बाय करें या सेल करें या फिर क्या करें। तो सबसे पहले आपको आता है बाय सेल का। तो आपको यहाँ पे लगेगा भाई इतनी आसानी से बाय हो रहा है सेल हो रहा है, तो सारी चीज़ें कितनी आसान है, है ना। बट एक्चुअल में इतना आसान होता नहीं है कि आपको ये पता नहीं रहता है कि कहाँ पे आपको बाय करना है कि कहाँ पे आपको सेल करना है। मैं एक अपना छोटा सा एक इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। जब मैं मतलब स्टॉक मार्केट में इंट्रोड्यूस हुआ था, जब मैंने ट्रेडिंग स्टार्ट किया था, तो वहाँ पे बेसिकली हुआ क्या मेरे साथ, जो मेरा मैं हर वीडियो में कहता हूँ, ये जो है आईबुल जो है एक ऐसा स्टॉक है, इतना वोलेटिलिटी है, बट ये काफ़ी अच्छा पैसा बना के भी दिया और काफ़ी अच्छा पैसा लूट के भी गया। तो ये जो आईबुल है, मैंने यहाँ पे जब मैंने फर्स्ट ट्रेड किया था तो यहाँ पे मार्जिन आपको बहुत ही मतलब 40x, ठीक है, 50x आपको ऐसा मार्जिन मिलता था। तो यहाँ पे मैं क्या करता था कि 500 क्वांटिटी चलो उठा लिया आज यहाँ पे, और एक रुपया दो रुपया मूव हो गया तो चाहिए इसको जो है यहाँ से एग्जिट कर देता है।
तो इस तरीके का मैं ट्रेड किया करता था, एक दो रुपये का बस मैं मूवमेंट कैप्चर करना चाहता। बट एक्चुअल में यहाँ पे शुरुआत होता है कि भाई कहाँ पे आपको सेल करना है और कहाँ पे आपको बाय करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब भी आप कोई भी सेगमेंट पे ट्रेड कर रहे हो, चाहे वो इक्विटी हो, कमोडिटी हो या फिर करेंसी हो, ठीक है। तो अब बात आते हैं भाई ये तो ठीक है, लेकिन अब ये जो कैंडल है ये तो कुछ ना कुछ रीज़न की वजह से यहाँ पे मतलब एक लॉजिकल चीज़ें हैं कि भाई इतना शार्प मूव यहाँ से आया ही क्यों, क्या रीज़न था इसके पीछे, ठीक है। तो ये रीज़न होता है कि भाई आपको जानना पड़ेगा कि क्या होता है क्या, तो तब आपको पता चलता है भाई हाँ टेक्निकल एनालिसिस जो ये चार्ट वगैरह होती है ये सिर्फ आपको यहाँ पे सिखाने के लिए मिलता है भाई टेक्निकल एनालिसिस में चार्ट पैटर्न क्या होता है, चार्ट पैटर्न क्या होता है, कैंडल स्टिक पैटर्न क्या होता है, प्राइस एक्शन क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें, एक बहुत ही मतलब लार्ज वास्ट जो है इसका सिलेबस निकल के बाहर आ जाता है। तो यहाँ पे आपको भी ये सेम चीज़ ही इसको गो थ्रू करना पड़ेगा। तो सेम मैंने भी इसमें अपना जो है सेम जो चीज़ें होती हैं वो मैंने किया, टेक्निकल एनालिसिस मैंने किया, ठीक है। टेक्निकल एनालिसिस के बाद जो है ये ये यूनिवर्सल है, ठीक है, ये यूनिवर्सल है, आप सब लोग को इससे गुजरना ही पड़ेगा। फिर उसके बाद आता है प्राइस एक्शन। देखिए प्राइस एक्शन जो है वो बहुत ही बड़ा टर्म होता है। प्राइस एक्शन का मतलब होता है आप जब मार्केट में कोई भी चीज़, कोई भी स्टॉक देखते हो तो उसका मूवमेंट क्या है, ठीक है, और वो किस तरह का प्राइस एक्शन बना बना के आप जा रहे हैं। जैसे वो होता है ना एक higher high higher high, lower low lower low, इस टाइप का जो है प्राइस एक्शन ये फॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा है, या फिर इसके रीज़न और क्या पीछे है, इंडिकेटर्स हो गया, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। इस तरीके का जो ये प्राइस एक्शन होता है, ठीक है। फिर उसको आप जब इसको सीखते हो, आप थोड़ा सा यहाँ पे बैक टेस्ट करते हो, पेपर ट्रेडिंग करते हो, ताकि आपने जो एनालिसिस की सीखा है और आपने आपने जो देखा है कि कहाँ पे किस तरह मार्केट मूव करता है, उसके बाद आप बैक टेस्टिंग करते हो, पेपर ट्रेडिंग करते हो, उसके बाद ये एक बहुत ही लंबा जर्नी होता है, ठीक है। तो ये नहीं कि भाई आप यहाँ पे डायरेक्टली बाय सेल कर दो पैसा बन गया, नहीं, यहाँ पे बैक टेस्टिंग करते हो, बैक टेस्टिंग करने के बाद आपका यहाँ पे एक या तो प्रॉफिट होता है या फिर लॉस होता है। प्रॉफिट होता है तो आप जीतते हो, लूज होता है तो आप हारते हो। बट यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें, आपको और भी चीज़ें सीखने को मिलती है। तो मेरे साथ भी सेम यही चीज़ हुआ था। तो उसके बाद मैं यह चीज़ कहना चाहूँगा कि आप लोगों से कि अगर आप भी स्टार्ट कर रहे हो कि भाई हम लोग को भी स्टार्ट करना है, तो आप इक्विटी से ही स्टार्ट करो। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था कि इक्विटी एक बहुत ही अच्छा चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है रिस्क मैनेजमेंट का सबसे बड़ा जो है फैक्टर यहाँ पे आपका हेल्प करता है। आपके हिसाब से जो भी आपने एंट्री और स्टॉप लॉस के बीच में जो भी डिफरेंसेस है उसके हिसाब से आपका जो है क्वांटिटी डिसाइड हो जाता है। इसीलिए जो है रिस्क मैनेजमेंट आपको ईजिली भाई आपको पता है पहले से कि मेरा इतना लॉस होने वाला है, इतना प्रॉफिट होने वाला है, तो रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से जो है आपका यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट बनने का चांसेस रहता है। तो ये इतने सारी चीज़ें होती है यहाँ पे एक इक्विटी पे ट्रेड करने के लिए। इक्विटी पे ट्रेड करने के बाद आपको जो आउटपुट निकल के आता है वो आपको है डिसीज़न लेना पड़ता है।
डिसीजन लेने के बाद आपको यहाँ पे अपना एक्यूरेसी लेवल पता चलता है कि भाई आपका एक्यूरेसी कहीं 50 परसेंट से 60 परसेंट है या 70 है या 80 है या 90 है, उस हिसाब से जो है आपका यहाँ पे एक्यूरेसी यहाँ पे पता चलेगा। डिसीजन लेने के बाद या तो फिर देखिए एक्यूरेसी अगर मान लेते हैं कि आपका 50 परसेंट है तो मान लीजिए अभी ये अक्टूबर महीने का अभी जो है महीना चल रहा है अक्टूबर, और यहाँ पे आप सीधा सीधा कहूँ तो मैं आपको दस ट्रेड आप ले लेते हो, दस ट्रेड में से आपका पाँच एस एल हो जाते हैं और पाँच जो है आपका टारगेट दे देते हैं। और जैसे कि आपको पता है जब भी आप कोई ट्रेड लेते हो तो यहाँ पे वन इस टू टू का तो आप टारगेट रखोगे ही रखोगे, यानी कि एक रुपया लॉस करोगे तो दो रुपया प्रॉफिट करोगे। यहाँ पे अगर आपका पाँच एस एल हिट भी हो जाता है, अगर आप one is to two rule का फॉलो करते होंगे तो डेफिनेटली जो है आपका एंड ऑफ the month जो है अक्टूबर का वो हमेशा प्रॉफिट में ही दिखाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें ये जो एक्यूरेसी है ये कभी भी जो है आपका मान लीजिए 70 तक एक्यूरेसी पहुंचता है, इसका मतलब ये नहीं कि आपका फिर 60 हो जाएगा फिर 50 हो जाएगा, ये एक्यूरेसी हमेशा आपका इंक्रीज़ होता रहेगा ना कि डिक्रीज़ होते रहेगा। तो इसीलिए जो है अगर आपका 50-50 भी एक्यूरेसी है तो भी आप इजीली जो है इक्विटी से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। 60 है, 70 है, 80 है, 90 तो बहुत ही अच्छा रहेगा, ठीक है। तो एक ट्रेडर जब इक्विटी में अपना जो है अचीव कर लेता है, जो अपना गोल्स होता है, जो अपना अचीवमेंट होता है, स्किल होता है, जब वो इक्विटी में अचीव कर लेता है ना, उसका जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है ऑप्शंस, ठीक है। तो इसीलिए जो हम लोग जो है ऑप्शंस पे अभी काम कर रहे थे, हम लोगों ने काफ़ी बैक टेस्ट किया भाई ऑप्शन बाइंग पे कितना क्या रिजल्ट निकलता है, सही तरीके से क्या चीज़ें काम करती हैं ऑप्शन पे। देखिए एक नॉर्मल जो ट्रेडर होता है, ठीक है, वो एक नॉर्मल ट्रेडर होता है और जो एक प्रो ट्रेडर होता है, ठीक है, इसमें से डिफरेंस क्या है। देखिए नॉर्मल ट्रेडर जो होता है, देखिए इस प्राइस पॉइंट पे जो है ये मान लीजिए मैंने रेजिस्टेंस ड्रॉ किया, ये मैंने सपोर्ट ड्रॉ किया, ठीक है। तो नॉर्मल जो बंदा है, जो है नॉर्मल इंसान जो भी है, वो इस लेवल पे क्या करेगा, एक पीई को बाय करेगा। निफ्टी का बात कर लेते हैं, मान लो ये एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे उसने एक पीई बाय कर लिया। लेकिन आपने अगर कहीं कभी देखा होगा, अभी लेटेस्ट एग्जांपल का ही मैं बात कर रहा हूँ, जैसे निफ्टी में था, निफ्टी में देखिए प्राइस को नीचे आना था, नीचे आया भी, ठीक है, एक लेवल से उसको नीचे आना था, आया भी है। लेकिन आप यहाँ पे क्या करेंगे कि आपने यहाँ पे बाय कर लिया, क्या पुट बाय कर लिया, पीई बाय कर लिया। जैसे ये नीचे डाउन आ रहा है उस हिसाब से तो पीई आपका जो प्रीमियम है वो भी अप जाना चाहिए, बट यहाँ पे ऐसा हुआ नहीं, ठीक है, यहाँ पे उल्टा हो गया। मतलब जो अगर निफ्टी थोड़ा सा भी हल्का ऊपर जा रहा था ना, तो यहाँ पे इसका जो पीई का जो प्रीमियम है वो जो है गिरते गिरते काफ़ी अच्छा गिरता था। तो इसका पीछे रीज़न क्या है, देखिए इसका पीछे रीज़न ये है कि जो ऑप्शन होता है वो पहले तो ऑप्शन बाइंग होता है, दूसरा ऑप्शन सेलिंग होता है। अब ये दोनों में ना जो यहाँ पे ग्रीक्स का बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंस रहता है रहता है क्योंकि ग्रीक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ग्रीक्स में ही आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती है, जैसे कि हो गया डेल्टा, है ना, डेल्टा हो गया, फिर गामा हो गया, फिर वेगा हो गया, फिर थीटा हो गया और फिर रियो हो गया। तो ये जो पांच फैक्टर है ये ग्रीक्स के मदद से ही बने हुए हैं और ये डिसाइड करता है एक ऑप्शन बाय या ऑप्शन सेलर को, जो कि क्या करना है, हमें पुट बाय करना है या सेल करना है, ठीक है, according to market sentiment, according to market risk, ठीक है, अकॉर्डिंग टू मार्केट वॉलेटिलिटी, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे इन्वॉल्व रहती है, तब जाके आप यहाँ पे एक ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हो। देखिए ऑप्शन बाइंग पे यहाँ पे आपको क्या होता है, कैपिटल आपको कम ज़रूरत पड़ता है और ऑप्शन सेलिंग में आपको ज़्यादा कैपिटल चाहिए होता है। बट सबसे सेफ मैं कहूँगा ना तो ऑप्शन सेलिंग ही है, क्योंकि यहाँ पे आपको फ्री का प्रीमियम जो है खाने को मिल जाता है। बट यहाँ पे ऑप्शन बाइंग पे रिस्क है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपका थीटा का रिस्क हो जाता है, टाइम का रिस्क हो जाता है। जब तक कि आप यहाँ पे बाय करोगे, अगर वो अच्छा से इस तरीके का देखिए यहाँ पे इस तरीके का अगर मूवमेंट नहीं आया तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपका जो है लॉस होने का चांसेस रहता है। अगर मान लीजिए कुछ इस तरीके का साइडवेज फॉर्म हो गया तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन है, जो आपने प्रीमियम पैसा दे के रखा है, वो चांसेस है पूरा का पूरा वो है जीरो हो जाए। बट ऑप्शन सेलिंग में नहीं होता है ऐसा केस में। ऑप्शन सेलिंग में हमें मार्केट का सेंटीमेंट को देख के हम लोग को यहाँ पे ऑप्शन करना होता है। अगर आपको वॉलेटिलिटी या फिर इंट्रिंसिक वैल्यू वगैरह सब नहीं पता है तो वो एक बार आप रीड कर लीजिए। अगर आप चाहते हो रीड करने के लिए तो मैं आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप चाहे तो वहाँ पे डायरेक्टली इसको रीड आउट कर सकते हो। तो देखिए ये सारे जो फैक्टर्स होते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू हो गया, ठीक है, थीटा, गामा, ये सब चीज़ें जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक ऑप्शन बाइंग के लिए, ऑप्शन सेलिंग के लिए। तो जो नॉर्मल ट्रेडर होता है, यहाँ पे हम लोग वापस आते हैं पॉइंट पे, जो नॉर्मल ट्रेडर होता है, नॉर्मल ट्रेडर ये सारी चीज़ें कुछ भी नहीं देखता है, वो सिर्फ ये देखता है सपोर्ट रेजिस्टेंस उन्होंने ड्रॉ कर दिया, अब प्राइस यहाँ से नीचे आएगा तो मैं इसमें क्या कर दूंगा, पुट को बाय कर दूंगा, है ना। अब यहाँ पे प्राइस ऊपर गया तो मैं यहाँ पे जो है सीई को यानी कि कॉल को बाय करूँगा, बस उसे बस इतना ही पता है। बट प्रो ट्रेडर को क्या होता है, वो अगर उसके पास कैपिटल नहीं है, वो देखता है कि मार्केट का, देखिए एक चीज़ है, एक वेबसाइट है सेंसिबल, ठीक है, यहाँ पे जो है ऑप्शन का ग्रीक्स का इन डेप्थ नॉलेज है कि कहाँ पे क्या वैल्यू है क्या नहीं है। तो देखिए हम लोग जो इतना टाइम लगा रहे थे तो यहाँ पे ऑप्शन ग्रीक्स को हम लोग को सीखने में टाइम लगा रहे थे कि भाई डेल्टा किस तरह का मूव करता है, गामा क्या करता है, ये एक बहुत ही बड़ा सिलेबस है। देखिए इक्विटी को ख़त्म करने के लिए ऑलरेडी इतना टाइम लग गया, अभी ऑप्शंस को सीखने के लिए टाइम तो लगना ही था। तो जैसे हम लोगों ने ऑप्शन बाइंग का जो स्ट्रेटेजीज होता है उस पर हम लोगों ने काम किया, बैक टेस्ट किया, तो फिर हम लोग को रिजल्ट देखने को मिला, भाई हाँ ठीक है भाई ऑप्शन पे यहाँ पे ये ये चीज़ें करनी होती है। सेम चीज़ जैसे हम लोगों ने इक्विटी पे किया था।
तो यहाँ पे जब आप ऑप्शन के सीखते हो सारी चीज़ें, उसके बाद इंप्लीमेंट करते हो, आपका जब प्रॉफिट बनने लगता है ना, तो आपको यहाँ पे एक लेवल जो है, आपका स्किल जो है अपग्रेड होता रहता है, आप ऊपर चलते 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 जाते हो। तो यहाँ पे देखिए बाइंग के बाद आपका जो है लास्ट गोल होना चाहिए सेलिंग। तो हम लोग अभी लास्ट गोल है सेलिंग की, यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग पे आपको हम लोग को आना है। यहाँ पे बहुत ही मतलब क्या बोलूँ, बहुत ही रिस्क फ्री ट्रेड होता है, बहुत ही बस यहाँ पे मेन होता है कि आपका फंड्स का थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होता है। यहाँ पे स्ट्रैटेजी जो है वो सेम बहुत पुराने ज़माने से हमें चलती आ रही है, वो भी अभी भी काम करती है और आगे भी काम करते रहेगा। देखिए ये सब चीज़ें तो बात की बात है, लेकिन मैं चीज़ क्या कहना चाहता हूँ कि अभी जिस तरह का वोलेटिलिटी है, अभी जिस तरह का वॉल्यूम है मार्केट पे, आने वाले टाइम पे ना ये दो गुना हो जाएगा, ठीक है, दो गुना हो जाएगा। क्योंकि अभी जो है जिस तरह का आप देख सकते हो कोविड के बाद इतना वॉल्यूम आने लगा है, तो अभी देखिए बैंक निफ्टी का जो है नेक्स्ट मंथ में भी हमें अच्छा खासा लिक्विडिटी देखने को मिल रहा है, उसका नेक्स्ट मंथ भी हमें थोड़ा थोड़ा लिक्विडिटी देखने को मिल रहा है। बट अगर हम स्टॉक ऑप्शन की अगर हम लोग बात करने जाए तो यहाँ पे इसका जो है लिक्विडिटी करंट मंथ का ही थोड़ा सा हमें यहाँ पे धीरे से थोड़ा सा इम्प्रूव होने के तदार पे दिख रहा है। ले तो पहले क्या होता था ना कि एट द मनी पे ही हम लोग को लिक्विडिटी देखने को मिलता था, बट अभी ऐसा नहीं है। अभी धीरे धीरे जो है करंट एक्सपायरी पे भी, मतलब करंट मंथ का एक्सपायरी में भी हम लोग को स्टॉक में भी ईजिली हमें लिक्विडिटी देखने को मिल रहा है। आने वाले टाइम पे यानी कि चार से पाँच सालों में ये देखिएगा इसमें भी जो है ऑप्शन सेलिंग होने लगेगा, यहाँ पे भी लोग यहाँ पे पैसा बनाने लगेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे अभी काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए भी और मेरे लिए भी और सबके लिए भी। यहाँ पे आपको जैसे जैसे आप मार्केट को टाइम देंगे धीरे धीरे वैसा आपको मार्केट भी पैसा बना के देगा। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने already A to Z explain कर दिया है अच्छे से। अगर कुछ भी अगर आपको डाउट हो या फिर आ, कुछ भी कहना हो, मतलब कमेंट करना हो तो हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, हम लोग उसका ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करने का कोशिश करेंगे। और दूसरी बात, अगर ऐसा नहीं है कि देखिए हम हम लोग यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है तो कहीं अवेलेबल नहीं है या फिर कहीं वेकेशन चले गए हैं, नहीं ऐसा नहीं है। हम लोग हमेशा टेलीग्राम इंस्टाग्राम में हमेशा जो है एक्टिव रहते हैं। अगर अभी अब तक हमने फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ हमें जो है फॉलो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक मिल जाएगा। और इंस्टाग्राम पे हम लोग डेली वहाँ पे चार्ट बेसिस पे जो है यहाँ पे हम लोग पिक्चर जो है अपलोड करते रहते हैं, ताकि आपको भी कुछ आइडिया हो सके कि भाई स्टॉक कहाँ से कहाँ मूवमेंट करने वाला है, ठीक है। तो ये होता है कुछ स्टोरी हम लोगों ने इस पे जो है थोड़ा सा काम किया है कि कैसे क्या ऑप्शन पाएंगे। तो अभी क्या होता है, हम लोगों ने जो है कल से हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। हम लोग का ऑलरेडी एक ग्रुप बन चुका है ऑप्शन बाइंग का, और वहाँ पे हम लोगों ने जो है यहाँ पे डिसाइड किया है कि जो इंडेक्स है जैसे बैंक निफ्टी हो गया और या फिर निफ्टी हो गया और स्टॉक का जो ऑप्शन हो गया, हम लोग वहाँ पे जो है रिसर्च करेंगे, आपको जो है वहाँ पे प्रोवाइड करेंगे कौन सा स्ट्राइक प्राइस पे लेना है और कितना एंट्री कितना स्टॉप लॉस, सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको दूंगा। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे खुद यहाँ पे लाइव ट्रेड लूँगा आप लोगों के साथ, ट्रेड लेने के बाद मैं आपको एक स्क्रीनशॉट शेयर करूँगा, भाई देख लोगे भी मैंने भाई मैंने भी ट्रेड लिया है। जो हम लोग यहाँ पे रिसर्च प्रोवाइड करते हैं तो यहाँ पे हम लोग खुद भी ट्रेड लेते हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग नहीं लेते। तो इसके लिए मैं आपको वहाँ पे स्क्रीनशॉट भी शेयर कर दूँगा कि भाई भाई देखो मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया हुआ है, ठीक है। तो ये था इस वीडियो में पहला टॉपिक, ठीक है। अब आते हैं दूसरा टॉपिक के, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें लगेगी आपको यहाँ पे। नेक्स्ट टॉपिक पे हम लोग चलते हैं। तो देखिए जो हम लोग का भारती एयरटेल है स्टॉक, अगर आपने देखा होगा अभी ये इसमें मैंने वन आवर का चार्ट लगा के रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अभी प्राइस जो है 764 पे मैंने एक यहाँ पे जो है एक रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल कह सकते हैं एक मैंने ड्रॉ करके रखा है। कैसे यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ। तो इसको मैं पहले स्क्रीन को क्लियर कर देता हूँ। आप यहाँ पे देखिए प्राइस आप जा रहा था, आप जा रहा था, इसमें एक बार हिट किया, प्राइस थोड़ा सा डाउन आया। उसके बाद इस लेवल से जो है एक जो यहाँ पे ब्रेकआउट हमें देखने को मिला था, यहाँ से प्राइस अगेन आप किया, इस लेवल को ब्रीच किया और अगेन इसी इसी लेवल पे जो मैंने यहाँ पे मार्क किया 764.40 पे, यहाँ से ही प्राइस जो है अप हमें देखने को मिला। जब यहाँ पे एक ऑलरेडी सपोर्ट लिया था पहले बार, तो ये सप्रेस सपोर्ट था नहीं, तो यहाँ पे इसको ब्रेक कर दिया और यहाँ से कहीं से प्राइस फिर से वापस चल रहा है और ये ऑल टाइम हाई से वापस अभी फिर से लौट रहा है। तो यहाँ पे हम लोग का एजम्पशन ये है कि जब ये लेवल को ब्रेक करने के बाद इस लेवल पे हमें अच्छा खासा जो है यहाँ पे देखिए किस तरीके का मूवमेंट आया है, उसके बाद आराम आराम से ये डाउन आया है। तो जैसे कि मैंने लेवल को मार्क किया था कि seven sixty point four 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 zero, इस लेवल को देखिए प्राइस ऊपर गया, फिर इस लेवल को टेस्ट करके प्राइस ऊपर गया। तो कहीं ना कहीं ये लेवल भी हमारे लिए काफ़ी सारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हो, ठीक है, या हमारे चैनल को फॉलो नहीं किए हो, तो वहाँ पे भी मैंने सेम चीज़ यहाँ पे आपको जो है अपडेट करके दिया था। मैं आपको एक बार अपना जो है टेलीग्राम चैनल पे लेके चलता हूँ। ये देखिए ये हम लोग का टेलीग्राम चैनल है। यहाँ पे देखिए भारती एयरटेल का मैंने यहाँ पे बाय का रिसर्च दिया था, यहाँ पे 765.75 और स्टॉप लॉस था 757.75। अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए अभी प्राइस जो है सेवन सिक्सटी फाइव, हमने ना सेवन सिक्सटी थ्री के अराउंड पे यहाँ पे एंट्री लिया था। उसके बाद यहाँ पे अभी देखिए करंट प्राइस जो है seven sixty five point nine five के आसपास है। तो हमें यहाँ पे लग रहा है कि या तो अगर मार्केट थोड़ा सा भी हमें जो है पॉजिटिव सपोर्ट किया तो यहाँ से हम लोग को एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ जो है मूवमेंट देखने को मिलेगा। अगर नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, हम लोग का जो स्टॉप लॉस है स्टॉप लॉस ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, हम लोग दूसरा ट्रेड भी फाइंड आउट करेंगे। बट अभी जो है मुझे ये लगता है कि अगर मार्केट थोड़ा सा भी हम लोग को सपोर्ट करेगा तो डेफिनेटली जो है इसका जो मूवमेंट है इसका हम लोग को पहला टारगेट 773, 781 हमें देखने को भी मिल जाएगा। तो इस तरीके का टारगेट जो है हमें बहुत ही अच्छा हम लोग को देखने को मिला है।
और साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पे कुछ हम लोग को टारगेट हिट भी हुए हैं। अगर हम बात करेंगे देखिए प्राज इंडिया, ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी टेस्टेड था, यहाँ पे मैंने क्लियरली कहा कि देखिए 424.35 के नीचे अगर आएगा तो आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो, और आया भी है नेक्स्ट डे, ठीक है, ऐसा नहीं कि नहीं आया है। अक्टूबर ट्वेल्व का जो मैंने यहाँ पे एनालिसिस दिया था, उस रात को ही एनालिसिस मैंने दिया था, उसके बाद जो है नेक्स्ट डे जो है इसका प्राइस के नीचे आया था, उसके बाद जो है यहाँ पे आप एंट्री लेके यहाँ पे काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे हम लोग को मूव भी देखने को मिला। ये देखिए स्टॉक का नाम है प्राजी इंडिया या फिर प्राज इंडिया, आप वहाँ पे भी देख सकते हो, ठीक है। और मास्टेक का भी हम लोगों ने एंट्री यहाँ पे दिया था ऑलरेडी स्टेशन, मतलब कि हम लोग का जो सपोर्ट एरिया के आसपास है यहाँ पे भी जो है मेंशन प्राइस पे आपको एंट्री मिली है। तो ये भी काफ़ी अच्छा स्टॉक है, बट यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे जो है थोड़ा सा स्टॉप लॉस में डिफरेंस है, इसका मतलब हम लोग को टारगेट में भी अचीव होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे यही होता है कि जो हम लोग यहाँ पे रिसर्च अपना शेयर करते हैं तो कंटिन्यूसली यहाँ पे हम लोग अपडेट देते रहते हैं कौन सा स्टॉक कितना चला कितना नहीं चला, ठीक है। तो ये देखिए हम लोग का जो है ऑप्शन का ये हम लोग का चैनल है और ये इक्विटी का चैनल है। इक्विटी में हम लोग हमेशा जो है अपडेट देते रहते हैं कहाँ पे आपको एंट्री स्टॉप लॉस लेना है, कहाँ पे क्या लेना है। सब लोग हम जो है यहाँ पे अपना कंट्रीब्यूशन करते हैं कि कहाँ से उनको बाय करना है या सेल करना है, ठीक है। तो अगर आप भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो हमारे अंडर पे एक डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिएगा धन पे, और धन पे कई सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। सबसे पहले बात ये तो मैं आपको कह देता हूँ कि इक्विटी और ऑप्शंस के लिए आपको ज्वाइनिंग के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, वो भी हंड्रेड मेंबर्स तक के ज्वाइन हो सकते हैं। उसके बाद जो है ये मे भी हो सकता है चार्जेबल हो या फिर कुछ और जो है कंडीशंस लगे, ठीक है। तो फिलहाल के लिए अभी फ्री है, तो अगर आपने जो है ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिएगा। और यहाँ पे जो है मंडे से यानी कि कल से जो है यहाँ पे रेगुलरली अपडेट आने लग जाएंगे ऑप्शंस पे। यहाँ पे आप, आपके जो ऑप्शन के ट्रेडिंग है वो भी काफ़ी अच्छे इंप्रूव हो जाएंगे। तो चलिए जो है चलते हैं, और थोड़ा सा लास्ट पॉइंट में ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि काफ़ी सारे अपडेट आए हैं धन से रिगार्डिंग, वो मैं नेक्स्ट वीडियो पे आपके लिए लेते आऊँगा, ठीक है। काफ़ी सारे अपडेट हैं मिस हो रहे हैं, ठीक है। तो मैं धीरे धीरे सारी चीज़ें कवर कर लूँगा, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो है थ्री मंथ सिक्स मंथ का ट्वेल्व मंथ्स का टाइम फ्रेम बहुत टाइम से मैं वेट कर रहा था, सच बताऊँ तो। तो यहाँ ये भी फाइनली जो है आ चुका है। इसका मतलब होता है कि आप देखिए इसको टाइम फ्रेम पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको बहुत सारे टाइम फ्रेम मिलेंगे, twelve six three months one month one week one day और फोर ईयर्स मतलब फोर आवर्स थ्री आवर्स। तो यहाँ पे बहुत सारे टाइम फ्रेम, मतलब ये इतना टाइम फ्रेम आपको कोई भी ब्रोकर प्रोवाइड नहीं करता, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है। तो इसीलिए अगर अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो के नीचे के डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए धन पे यहाँ पे। और हाँ दोस्तों, अगर आप ओपन कर लेते हो ना तो मुझे एक बार मैसेज कर दो टेलीग्राम पे या फिर इंस्टाग्राम पे, आईडी नीचे लिंक पे जो है डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ठीक है। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ पे आप जो है तुरंत मुझे कांटेक्ट करो, मैं आपको जो है चैनल पे ऐड कर दूंगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए मैं कोई चार्जेस नहीं लेता। तो thank you so much video को इतना लंबा देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, नॉलेजेबल भी थोड़ा होगा मिला होगा, मोटिवेशन भी थोड़ा मिला होगा, थोड़ा सा आपको वे ऑफ डायरेक्शन भी मिला होगा कि किस तरह शुरू करना चाहिए, कहाँ पे क्या हर्डल आता है, क्या प्रॉब्लम्स आती है, उस तरह को कैसे टैकल करना होता है, सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छा से एक्सप्लेन कर दिया। स्टिल अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली आपका जो है हेल्प करने का कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। गुड बाय दोस्तों, टेक केयर।